हेलो, नमस्कार, प्रणाम, राम राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Gugan Jangir maths पे। इससे प्रीवियस वीडियो में अपन ने differentiation under the sign of integration से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन अपलोड किया था। उसी तरह का ये एक और क्वेश्चन आपके लिए अभी, ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हुआ, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन के आने के बहुत ज़्यादा चांसेज हैं। तो आप इसको भी अच्छे से देखिएगा, अगर क्वेश्चन समझ नहीं आए, कोई दिक्कत आए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको उसे क्लियर कर दिया जाएगा। तो क्वेश्चन देखिएगा क्या है, इसका वैल्यू आपको फाइंड आउट करना है। देखिए इसकी जरूरत कब पड़ती है, जब ये integration करना थोड़ा मुश्किल हो तो हमें इस मेथड को यूज करना होता है। तो उसके लिए मेथड मैंने पहले ही बताया था कि आपको जो integration है ना उसको आप आई के इक्वल ले लो। हमने इस integration को ले लिया आई के इक्वल, ठीक है। आई के इक्वल मानने के बाद हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब इसमें जो integration करना है वह वेरिएबल क्या है, एक्स, एक्स के रिस्पेक्ट में करना है। एक्स के अलावा आपको कुछ यहाँ पे नजर आ रहा होगा ए, जो कि क्या है, पैरामीटर कह सकते हैं या कांस्टेंट राशि है हमारे पास। हमें क्या करना है, इस कांस्टेंट को एज ए वेरिएबल लेके इसके सापेक्ष इसका अवकलन करना है पहले। तो क्या आएगा, d I upon d A, ये जीरो से इंफिनिटी रहेगा, यहाँ पे ये x into one plus x square constant रहेगा और आपको करना है टेन इनवर्स ए एक्स का डिफरेंशिएशन। तो डिफरेंशिएशन क्या होगा, one upon one plus a square x square, और ए एक्स का क्या होगा, एक्स, तो एक्स से एक्स हमारा क्या हो गया यहाँ पे कैंसिल हो गया, ठीक है। अब हमारे पास सिर्फ ये वैल्यू आ गई, ठीक है। अब हमें सबसे पहले क्या करना है, ये integration सॉल्व करना है, जीरो से infinity one upon one plus x square into one plus a square x square. तो अब यहाँ पे कौन सा मेथड लगेगा, अगर डिनोमिनेटर में आपके पास एक से अधिक फैक्टर हो तो हमें क्या करना है, आंशिक भिन्न बनानी होती है। तो इसकी आंशिक भिन्न क्या बनेगी, ये देखिए इस मेथड से हम इसकी आंशिक भिन्न बनाएंगे, one upon one plus x square, ठीक है, minus a square one plus a square x square. जब आप इसको सोल्व करोगे तो आपको एक्स्ट्रा में जो अंश में क्या मिलेगा, वन माइनस ए स्क्वायर मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, बट्टा में one upon one minus a square कर देंगे इसके, तो ये इसकी क्या बन जाएगी, आंशिक भिन्न हो जाएगी। तो इन आंशिक भिन्न को हम एज it is क्या करेंगे, लिखेंगे, और उसके बाद क्या करेंगे, ये जीरो से इन्फिनिटी वाला ये जो integration है विद रिस्पेक्ट एक्स, इसको पहले क्या करेंगे, सोल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे d I upon d A, ये आपका जो one upon one minus a square जो कि integration साइन से बाहर है उसको लिखा, जीरो से इन्फिनिटी, ये हमारे पास क्या होगी, आंशिक भिन्न हो गई। तो पहले अपने को क्या करना है, ये समाकलन अपने को हल करना है, ठीक है। ये जीरो से इन्फिनिटी वाला अपने क्या करेंगे, integration जो है उसको हल करेंगे। तो यहाँ पे one upon one plus x square का integration क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है, और ए स्क्वायर यहाँ पे रह गया, और वन अपॉन वन प्लस इसको ऐसे लिख सकते हैं आप ए एक्स का होल स्क्वायर, तो इसका integration क्या होगा, टेन इनवर्स ए एक्स बटा वन अपॉन या इंटू वन अपॉन ए, तो ए स्क्वायर तो है ही, one upon a tan inverse a x आ गया। अब अपने क्या करेंगे, पहले अपर लिमिट रखेंगे और फिर क्या रखेंगे, लोअर लिमिट पुट करेंगे।
तो I is equal to one upon one minus a square. यहाँ पे आप पहले इन्फिनिटी रखेंगे तो टेन इनवर्स इन्फिनिटी क्या होता है, पाई बाई टू, फिर आप माइनस करके जीरो रखोगे जीरो हो जाएगा। फिर इसमें आप रखोगे ए कोई भी कांस्टेंट है, इन्फिनिटी से गुणा करेगा इन्फिनिटी देगा, तो टेन इनवर्स आपको क्या मिलेगा, पाई बाई टू इंटू यहाँ से आपको मिल गया ए, फिर माइनस करके आप जीरो रखोगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो आपको दो वैल्यू मिली जिनमें आपका पाई बाई टू क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे चूंकि हमारे पास क्या है, ये डेफिनेट इंटीग्रल है, लिमिट अपने पुट किया, सी नहीं आएगा, तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई किसकी, D I upon D A की। D I upon D A का मान हमारे पास आ गया ये। तो अब हमारे पास ये जो वैल्यू जो आपको मिला है ये किसका है, D I upon D A का मान है। हमें किसका मान चाहिए, ए का मान चाहिए। तो ए का मान निकालने के लिए आपने डी आई से D I upon D A निकालने के लिए आपने क्या किया, डिफरेंशिएशन किया। तो D I upon D A से आप आई बनाने के लिए क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट ए। तो हम इस इक्वेशन का ए के सापेक्ष क्या करेंगे, समाकलन, ठीक है। इसका हम ए के सापेक्ष क्या करेंगे, समाकलन, ए के सापेक्ष समाकलन से ए के सापेक्ष समाकलन कीजिए। जैसे आप इसका समाकलन करेंगे इधर आपको क्या मिलेगा, आई, ठीक है। ये पाई बाई टू हमारा क्या है, कांस्टेंट है। वन अपॉन, आप ए के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो one upon one plus a का क्या हो जाएगा आपका, लॉग वन प्लस ए, और आपके पास क्या आ जाएगा, समाकल अचरांक। अब इस समाकल अचरांक का वैल्यू ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, इनिशियल कंडीशन पे जाएंगे। इनिशियल कंडीशन में आपको क्या देखना है कि ये आपका आई जीरो कब होता है, आई जीरो कब होगा, जब ए जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे अपने ए को वेरिएबल लिया है ना, तो ए जीरो होते ही टेन इनवर्स जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनिशियल कंडीशन लगाएंगे। इनिशियल कंडीशन में इनिशियल कंडीशन ए बराबर जीरो, तो आई बराबर जीरो, तो यहाँ से सी बराबर भी आपको क्या मिलेगा, जीरो। तो सी बराबर जीरो करते ही हमारा हल क्या हो जाएगा, आई बराबर pi by two log one plus a. तो ये आपका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन अपन ने differentiation under the sign of integration किए। इसके बाद एक और क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पल थ्री आपकी बुक में आप देखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये भी, इस क्वेश्चन को आप सोल्व करके देखिएगा, ठीक है। इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी अगर किसी के पास नहीं है तो। और अगर इस क्वेश्चन में किसी को दिक्कत आए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, इसका भी वीडियो आपको क्या है बहुत जल्द अपलोड कर दिया जाएगा। तो आशा है आपको पिछला वीडियो और ये दोनों अच्छे लगे होंगे, आपको इनमें समझ आया होगा। अगर आपको कोई दिक्कत आती है आप कमेंट कर दीजिए। और जैसा आपका इन दोनों वीडियो के प्रति आपके जो रिव्यू हैं, आपके मन में जैसे ख्याल आते हैं वीडियो को देखते ही, उन ख्यालों को आपको कहाँ पे लिखना है कमेंट में जाकर के आपको बताना है कि आपके मन में इन वीडियो को देखने के बाद कैसे ख्याल आपके मन में उत्पन्न हुए, उनको आप बताइएगा। और वीडियो का लिंक अपने सभी साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अगला जो वीडियो आएगा वो आएगा integration under the sign of integration के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। तो बने रहिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए हमारे साथ। धन्यवाद।